नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है कगना और स्वाकत है आज की इस AGVG वाली वीडियो में जहां हम बात करने वाले हैं Lane Watch Assist, Lane Keep Assist, Automatic Emergency Braking और अलग-अलग तरीके के अलग-अलग नामों से इनको जाने जाने वाले फीचर की नाम कीश्रते हैं दो गछने बात करें वाले हैं बेसिक टिकनोलजी कैसे काम करती है सबसे पहली चीज डीर्रेक度 जलते हैं यह जो आप यह ढ़नों पर देख पा रहे हैं यह जो दो आपको शीज दिखरे हैं यह और यह यह, यह है camera, जी हाँ, यह camera है, और यह camera आपके 360 degree camera जो होते हैं, जो आप यहाँ पे देखते हैं, जैसे की देखो, यह लग रखा है, यह ऐसे cameras नहीं हैं, बलकि यह दौनों cameras जो है, वो काम आते हैं, आगे की road को देखने के लिए, आगे की situation को देखने के लिए, यह camera based है, कुछ radar based भी होते है, radar based यूजली यह तो यहाँ लगा होता है, यहाँ लगा होता है, camera based जो है, वो वही लगे होते हैं, mostly कुछ-कुछ गाडियों में camera based जो है, वो cameras यहाँ लगे होते हैं, तो camera based को vision based कहा जाता है, और radar based को radar based कहा जाता है, क्या चीज़े हैं, कौन स हम सबसे पहले बात कर लेते हैं, सबसे पहली चीज जिसकी बात करते हैं, वो lane keep assist, अभी आप यहाँ पर देख पार हो ना, यह दो lining's रोड से दिखा रही है, इसके पास में जो lining's है, यह bright white हो जाती है, अगर एक बार यह lane detect कर लेता है, तो मैंने इसको जो है on कर दिया है, यहाँ on हो गया है, अब मैं जो इसको lane में चलाना शुरू करता हूँ, और जैसे ही मैं चलाना शुरू करूँगा और यह एक बार lane detect करेगा, यह दौनों lane markings जो है, उनको detect करेगा, हलंग यह दोड़ी चौड़ी है normal सड़कों से, बोला जाता है, तो lane की process में क्या होता है, यह दो 30 करता है, या तो यह steering vibrate करके आपको बताएगा, कि आपकी lane change हो रही है, आप खुद action करो, या इसमें आप feature set कर सकते हो भी या अपने आप lane correction जो है, तो यह अपने आप lane correction का भी था और इसमें थोड़ा सा जो है, अपना lane correction अपने आप कर दिया है, एक और होता है lane departure control, तो मानलो अगर कोई इस lane पे गाड़ी जा रही हो, और वो जो है इस तरफ मूरने की कोशिश करें, और driver का ध्यान ना हो, यह मैं ब्रेक ना लगा हूँ, यह मैं स्टेरिंग ना गम हूँ, तो उस situation में गाड़ी जो है, अपने आप ब्रेक लगा लेती है, अभी देखो, यह वापिस अपने आपको correct कर रही है, तो अगर कोई गाड़ी एक दम चाहती है, तो उस situation में इस लेन में पूरी गाड़ी आजाती है, तो उस situation में गाड़ी अपने आप ब्रेक कर लेती है, थोड़ा सा ब्रेक करती है, पूरा ब्रेक नहीं करती है, और वो अपने आप ब्रेक करना जो है, उसको बोलते है, डिपार्चर वार्णिग उसको वार्णिग और जो ब्रेकिंग होती उसको बोलते हैं Automatic Emergency अभी देखो मैंने हाथ नहीं लग रहा तो इसको पता है यह बोल रहा है Keep your hands on wheels तो यह मैंने अपना हाथ जो है steering रख लिया है अब जो cameras है उनका एक feature मैंने आपको बताया लेन में रखना है दूसरा feature मैंने आपको बताया कि अगर कोई दूसरी गाड़ी लेन से डिपार्ट कर रही है तो उसके बारे में warning देना तीसरा काम है automatic emergency braking अभी automatic emergency braking में आपको demonstrate करके दिखा सकता हूँ बट करना नहीं चीए reason यह है कि वो अलग-अलग calculations पे based होता है कि pedestrian है कि two wheeler है या four wheeler है गाड़ी की speed क्या है किस speed पे pedestrian कितना दूर होना चीए आगली गाड़ी किती दूर होना चीए उस हिसाब से होता है होता गया है जब भी गाड़ी को लगता है कि एक गाड़ी जो है normal speed पे जा रही और सामने से कोई गाड़ी या कोई object है जो की सड़क पे है और brake नहीं लगाया गया driver के दौरा तो गाड़ी warn करती है और warning के तुरंत बाद जो है अपने आप brake apply होते है तो उसे बोलते हैं automatic emergency braking अभी ये situation मेर को थोड़ी सी explain जो है आपको जो कहते है ना demonstrate करने में जज़क इसलिए है क्योंकि ये Indian conditions के साब से usually उतना perfectly काम नहीं करती है बट फिर भी मैं आपको करने की कोशिश करता हूँ अभी गाड़ी की speed 65 के आसपास है और सामने वो जो जल रहा है और मैं कोशिश करता हूँ कि हो पता है नहीं हो पता है यह देखो, फॉर्वर्ड अलट करके गाड़ी जो है ब्रेक लगाना शुरू करती है, पूरी तरी के दर ब्रेक नहीं लगाती है, उतना ही ब्रेक गाड़ी लगाती है, जितना जो है गाड़ी को लगता है कि रुख जाए, अभी यहाँ पे सीन क्या है, यह आटोनॉमस वहीक यह आटोमेटिक कार नहीं है, अटोनॉमस कार नहीं है, अटोमेटिक इन दे सेंस ऑफ गेर्स नहीं, अलब खुद से चलने वाली गाड़ी यह नहीं है, तो यह एन्हांसमेंट फीचर से इन पर डिपेंड नहीं रहना चाहिए, बट यह फीचर द्राइवर को दिये गया है मतलब वो कहते हैं न, अवरॉल सेफटी को थोड़ा सा इंप्रूव करने के लिए, अब एक और काम इस कैमरे का इस पर्टिकलर गाड़ी में होता है, वो मैं आपको बताता हूँ, वो क्या होता है, जब आप क्रूज कंट्रोल सेट करके रखते हैं, अब देखो क्रूज इसको लगे का के वो गाड़ी हट गई है, तो क्रूज कंट्रोल वापित अपनी स्पीड पकड़ेगा, मैंने अक्सलेटर पेडल पर पाउ नहीं रख रखा है, गाड़ी आगे चली गई है, अगर माल लो गाड़ी इस लेन में है, तो जब स्पीड पर कैच करने की कोशिश करेगा यह, अब यह वापे 60 पर ले जा रहा है, बत मैं लेन चेंज कर लेता हूँ, और इस लेन में आता हूँ, और इस लेन में वो गाड़ी है, तो यह जो है, मुझे स्लो डाउन करने की कुश करेगा, देखो 59, 58, गाड़ी जो है, यह डिस्टेंस मेंटेन करके रहे है, अगर वो वड़ना वाला ब्रेक लगा लेता है, तो गाड़ी जो है, अपने आप ब्रेक लगा के स्लो हो जाएगी, इवन क्यू में भी गाड़ी चल सकती है, यह सारा काम जो है, यह दो कैमरा जो यह यहाँ पर लगे है, वो करते हैं, फर एक्जांपल अभी देखो वो गाड़ी जो है, यह दो कैमरा से पॉसिबल नहीं हो पाते है, यूजिली रडास लगे जाते हैं, जो की हंड्रीड मीटर सक देख पाएं, या फिर नाइट विजन कैमरा होते हैं, जो की मर्सेडीज की गई गाडियों में आपने देखा होगा, तो उनसे जो है, और दादा इन फीचर्स में अनलस्मेंट होता है, बागी दोस्तों फिलाद इस वीडियो में उतना ही उम्मित करता हूँ, वीडियो पसना है, पसना है अगले वीडियो दोस्तों हेलमेट पेनेगे, सीट बल पेनेगे, सुसक्ष चलिए, धन्यवाद